हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज हम करेंगे आपकी जो atgrade की जो पुस्तक मिली है उस पुस्तक का पाठ एक का प्रश्नोत्तरों को हल करेंगे बच्चों। इस पाठ का नाम है प्रार्थना। तो इस पाठ का जो बच्चों पहला प्रश्न है वो है, हमें अपने विद्यालय की प्रार्थना कब करना चाहिए? तो हम जब भी अपने विद्यालय पहुँचते हैं तो उसी टाइम पर हमें क्या करना चाहिए, प्रार्थना करना चाहिए। जैसे ही सुबह सुबह जो बच्चे सुबह जाते हैं तो उन्हें सुबह प्रार्थना करनी चाहिए और जो बच्चे दोपहर में जाते हैं उन्हें दोपहर में प्रार्थना करना चाहिए। तो हम इस प्रश्न का उत्तर इस प्रकार लिखेंगे बच्चों, हमें अपने विद्यालय की प्रार्थना विद्यालय पहुंचकर सर्वप्रथम करना चाहिए। इस तरीके से आप इस प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं। अब बच्चों इस पाठ के प्रश्न क्रमांक दो को हल करेंगे, जो है वह कौन था जिसने देश को आज़ाद कराने का सपना देखा था? तो गांधी जी ने देश को आज़ाद कराने का सपना देखा था। इस तरीके से आप इस प्रश्न के उत्तर को लिख सकते हैं। अब बच्चों हम देख लेते हैं प्रश्न क्रमांक तीन को। क्या यदि पूजा करने वाले को पुजारी कहते हैं तो सेवा करने वाले को क्या कहते हैं? तो सेवा करने वाले को बच्चों बोलते हैं सेवक। सेवा करने वाले को सेवक कहते हैं। तो यहाँ से आप देखकर प्रश्न के उत्तर को लिख। बच्चों अब हम प्रश्न क्रमांक चार को हल करेंगे। प्रश्न क्रमांक चार है बच्चों, प्रार्थना कविता में कवि ने किन किन को अपना सगा माना है? तो प्रार्थना कविता में कवि ने मातृभूमि की प्रकृति, पुरुष, पशु पशु सभी को अपना सगा माना है। तो यहाँ से देखकर आप इस प्रश्न के उत्तर को लिख सकते हैं। बच्चों अब हम इस पाठ के प्रश्न क्रमांक पाँच को हल करेंगे, जो है हमें अपने देश के लिए क्या करना चाहिए? तो हमें अपने देश की सेवा करनी चाहिए बच्चों। इस तरीके से आप प्रश्न क्रमांक पाँच का उत्तर लिख सकते हैं। बच्चों अब हम इस पाठ के प्रश्न क्रमांक छः को हल करेंगे, जो है अपने आराध्य की आराधना करने से क्या लाभ है? तो इसका उत्तर इस प्रकार से देंगे हम, अपने आराध्य की आराधना करने से हम सुखी और संतुष्ट रहते हैं, सुखी और संतुष्ट रहते हैं। इस तरीके से इस प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं। आराध्य का यह मतलब है जिसकी भी आप पूजा करते हैं। जैसे हिंदू लोग रहते हैं वो पूजा करते हैं अपने भगवान की, मुस्लिम लोग रहते हैं वो पूजा करते हैं अपने अल्लाह की। जिसकी भी आप पूजा करते हैं उसकी पूजा करने से आप सुखी और संतुष्ट रहते हैं। बच्चों अब हम इस पाठ के प्रश्न क्रमांक सात को हल करेंगे, जो है मातृभूमि से आप क्या समझते हैं, इससे संबंधित कोई एक कविता लिखिए। तो मातृभूमि का बच्चों मतलब होता है जन्मभूमि। तो इस इस प्रश्न का उत्तर इस तरीके से लिख देंगे बच्चों, जहाँ हमारा जन्म होता है उसे हम मातृभूमि कहते हैं। ठीक है बच्चों, अब है ना एक कविता हमें लिखना है, तो ये देख, देख रहे हो बच्चों, ये कविता लिखी हुई है, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा, सदा शक्ति सरसाने वाला, प्रेम सदा बरसाने वाला। इस तरीके से आप ये प्रश्न क्रमांक सात भी कर सकते हैं।
अब बच्चों हम इस पाठ के मूल्यांकन एक के प्रश्न क्रमांक एक को हल करेंगे, जो है हे हंस वाहिनी ज्ञानदायिनी अम्ब विमल मति दे, इस पंक्ति में किसकी आराधना की है? तो इस पंक्ति में माँ सरस्वती की आराधना की है, क्योंकि हंस वाहिनी और ज्ञानदायिनी माँ सरस्वती को बोला जाता है, इसलिए माँ सरस्वती की आराधना की गई है। तो इसके उत्तर में आप लिख देंगे बच्चों माँ सरस्वती। तो हम इस इसके प्रश्न क्रमांक दो को हल करेंगे, जो है मेरी मातृभूमि है भारत में, भारत के योग बनूं, इस पंक्ति से आप क्या समझते हो, अपने शब्दों में लिखिए। तो इसका उत्तर लिखना है आपको, यहाँ कवि कह रहा है मेरी जन्मभूमि भारत है और मैं इतना योग बनूं कि इसकी सेवा कर सकूं। इस तरीके से आप प्रश्न क्रमांक दो के उत्तर को लिख सकते हैं। बच्चों अब जो इस पाठ का प्रश्न क्रमांक तीन जो कि अंतिम प्रश्न भी है बच्चों, उसे हम हल करेंगे, उसका उत्तर देखेंगे। तो वो प्रश्न क्या है बच्चों, प्रार्थना कविता पाठ से आप आपने क्या सीखा उसे अपने शब्दों में लिखिए। जब हमने जो कविता पढ़ी थी तो उस कविता को पढ़ के हमने क्या सीखा उसे अपने शब्दों में लिखना है। तो इसका उत्तर इस तरीके से लिखना है बच्चों, प्रार्थना कविता से हमने देश प्रेम के बारे में सीखा कि हमें अपने देश से प्रेम करना चाहिए, देश के हर प्राणी को अपना मानना चाहिए और गांधी जी का सपना पूरा करने का प्रयास करना चाहिए। तो इस पाठ से आपको ये सीखने को मिलता है बच्चों। आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है बच्चों, हमारे जाते समय हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा।